तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे नए night talk with real hit में। तो भाई आज हम आपके साथ बढ़िया बढ़िया हॉरर स्टोरी लेके आए आपके लिए और उसके लिए हमारे साथ हैं यशिका और खुशी। और इनके साथ कुछ शूट के दौरान कुछ हुआ है खुशी के साथ। तो पहले खुशी से स्टार्ट करते हैं। तो भाई खुशी जी शुरू हो जाओ।
हाँ, तो मेरा एक्सपीरियंस तो बड़ा ही मतलब मैंने तो खुद एक्सपीरियंस किया हुआ है। अ, मेरे साथ क्या हुआ था, अभी से 2-4 साल पहले की बात है, लॉकडाउन हुआ था ना पहला वाला, उस टाइम पे मैं शूट पे गई थी। तो शूट के अ, कुछ कैब वगैरह तो उस टाइम मेट्रो वगैरह कुछ नहीं चल रही थी, कैब्स भी नहीं चल रही थी, बहुत रेयर चल रही थी।
पर शूट क्यों चल रहा था उस टाइम पे?
शूट्स एक्चुअली होता क्या है, प्रिंट और ई कॉमर्स शूट होते हैं ना, तो वो रेगुलर बेसिस पे चलते हैं क्योंकि कपड़े तो बिकने ही है ना, ई कॉमर्स चल रहे थे उस टाइम पे।
<laughs> जब सब कुछ नहीं चल रहा। गॉट it got it सही बात है।
तो ई कॉमर्स शूट के लिए मैं गई थी, तो मेरा भाई मुझे छोड़ के आया था वहाँ पे, अ, कृष्णा नगर लोकेशन है वहाँ पे, मेरा भाई मुझे छोड़ के आया। तो शूट करते करते ना थोड़े, क्योंकि बहुत कम शूट्स चल रहे थे उस टाइम पे, तो 2 दिन में 3 दिन में गई थी, तो काफ़ी सारे गारमेंट्स जो थे इकट्ठे हुए हुए थे। तो मैं शूट करते करते थोड़ा सा लेट हो गई। रात के मुझे लग रहा है 11 बज गए थे और 11 बजे मुझे कैब, मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं था कि मैं ट्रैवल कैसे करूँ, तो मैंने अपने फ्रेंड को कॉल किया मुझे लेके जाने के लिए। आधे रास्ते मुझे जिनके साथ मैं शूट करती हूँ उन्होंने मुझे थोड़ा सा आगे तक छोड़ दिया था, तो वहाँ तक मेरा फ्रेंड आया मुझे लेने के लिए, तो उसके साथ मैं गई। मैंने क्योंकि शूट पे गई थी तो मेकअप वगैरह सब लगाया हुआ था, परफ्यूम भी लगाया हुआ था, सब बाल वगैरह मेरे खुले हुए थे। तो अ, वो मुझे लेने आया, उसने मुझे रिसीव किया। पहले तो गाड़ी में जैसे मैं बैठने लगी ना, तो उसने गाड़ी, वो आ गया मुझे लेने, बट गाड़ी स्टार्ट करने लगा ना तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई पहले तो। तो मुझे लगा, उसने बोला कि गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है, तो फिर थोड़ी देर बाद हमने ट्राई किया, उसने बार बार, तो मैं गाड़ी में बैठी हुई थी, तो बहुत देर बाद गाड़ी पहले स्टार्ट हुई, फिर हम निकले। तो जैसे हाईवे वगैरह पे जाते हैं ना, रास्ते में से बीच में से मेरे घर के पास जिस रूट से मैं जा रही थी, क्योंकि पूरा लॉकडाउन का टाइम था, बिल्कुल अंधेरा, सारे आउटलेट्स वगैरह सब बंद थे, और हम लोग जा रहे थे तो वहाँ से ना शमशान घाट, क्योंकि डेथ भी बहुत ज़्यादा हो रही थी, कोरोना था उस टाइम पे, बहुत ज़्यादा डेथ्स हो रही थी, तो वहाँ से निकले, शमशान घाट के रूट से निकले। तो उसके बाद थोड़ी देर बाद हम हाईवे पे गए, तो वहाँ पे क्या हुआ, हम लोग मतलब बिल्कुल अंधेरे में जा रहे हैं, बिल्कुल सारी चीज़ें बंद है। वहाँ पे क्या हुआ, गाड़ी ना नॉक होने लग गई।
मतलब गाड़ी आगे से पीछे तक कार, जैसे कोई नॉक करता है ना, आवाज़ आती है कि कोई खोलने के लिए नॉक करता है,
अच्छा।
चलती गाड़ी।
लेकिन गाड़ी चल चल रही है।
चलती हुई गाड़ी, अंधेरे में गाड़ी चल रही है और गाड़ी ना नॉक हो रही है, बहुत आवाज़ आ रही है। वो मेरी शक्ल देख रहा है मेरा फ्रेंड और मैं उसकी शक्ल देख रही हूँ कि गाड़ी में से आवाज़ कैसे आ रही है। तो मैंने पूरा लाइट्स ऑन करके टॉर्च जला के सब कुछ चेक किया, गाड़ी के अंदर तो कुछ भी नहीं था। फिर उसके बाद क्या हुआ, हमने ना हाईवे से जाके एक जगह पे गाड़ी रोकी, वहाँ पे जाके हमने चेक किया, पूरी गाड़ी चेक करी कि कुछ आवाज़, कुछ टूटा तो नहीं है, किसी चीज़ की आवाज़ तो नहीं आ रही है, कुछ चूहा वगैरह तो नहीं है गाड़ी में। सारी चीज़ें चेक करने के बाद में उस टाइम तक वो नॉक होना बंद हो गया था। पहले तो बहुत ज़्यादा नॉक हो रहा था, बहुत मतलब सुनाई देता है ना, वैसे सुनाई दे रहा था बहुत। उसके बाद नॉक होना बंद हुआ, हम लोग, मैं बंद करके गई हूँ उसके बाद में। उसके बाद क्या हुआ, मुझे ना कोई दिखने लग गया था घर में, मतलब जैसे मैं गई हूँ ना तो मुझे कोई दिखाई देता था, जैसे सपने में भी दिखता था और मुझे ऐसा लगता था कि मुझे कोई देख रहा है, मुझे ऐसा होता था। तो मैं उस दिन तो सो गई, मैंने मम्मी को बताया कि ऐसे ऐसे हुआ। मेरी मम्मी ने बोला कि लॉकडाउन का टाइम है, बाहर मत जाओ, क्यों जाना है, शूट करना इतना इम्पोर्टेंट है, इतनी डेथ्स हो रही हैं, सब ये सारी चीज़ें बोली। फिर मैंने फिर भी उनको इग्नोर किया, ऐसा होता है ना मानते नहीं है इतना जल्दी, तो मानी नहीं मैंने बात, मैं सोई। तो मेरे साथ क्या हुआ, मेरे साथ ना आ, मेरा कोई पैर, जैसे पैर हिलाते हैं ना, ऐसा मेरा पैर हिलाया किसी ने। मुझे लगा मेरी मम्मी कर रही है शायद से, क्योंकि मेरी, मैं अपनी मम्मी के साथ में सोती हूँ, तो मैंने वो इग्नोर किया। एक दिन हुआ, सेकंड डे फिर मेरे साथ यही हुआ, कभी पैर में कुछ कर रहा है कोई, कभी हाथ में कर रहा है, तो मैंने वो भी चीज़ इग्नोर करी। काफ़ी दिन तक मेरे साथ में यही सब चीज़ें होती रही। डेली मेरे साथ कुछ ना कुछ होता था, मैं फील करती थी, बट मुझे पैर हिलाना, मेरे बाल खिंच गए या मेरे कुछ, मुझे किसी ने हिला दिया, ऐसी ये डेली मेरे साथ कुछ ना कुछ चीज़ें।
मतलब पैर वैर हिलाना टाइप।
और जो तुझे दिखता था तो कोई शेप दिखती थी, क्या दिखता था?
मुझे कोई ना, मतलब मुझे इंसान दिखाई देता था। अब मुझे ये नहीं पता कि मैं, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती उसको, मुझे कोई दिखाई देता था कि मुझे देख रहा है, मुझे ऐसा लगता था। मैं बताती भी थी कि मम्मी ऐसे हो रहा है, तो मेरी मम्मी जैसे मानती ही नहीं है घर वाले कि ये हो रहा होगा, ऐसे सोचते हैं कि ऐसी बोल रही है, कोई बात नहीं, हुआ होगा कुछ। तो एक बार क्या हुआ, अ, सर्दियों का टाइम था, ब्लैंकेट लेके सो रही थी आराम से, तो मुझे ना किसी ने बहुत तेज़ ऐसे हिलाया और मेरा ब्लैंकेट खिंच गया। तो मुझे लगा मेरी मम्मी जैसे सुबह उठाते हैं घर वाले, उठाते हैं ना सुबह सुबह के उठ जाओ, तो मैंने ना एकदम से ऐसे पीछे मुड़ के चिल्लाया कि क्यों उठा रहे हो मुझे, मुझे तो कहीं जाना भी नहीं है। मैंने देखा कोई नहीं था, मैंने फ़ोन देखा, रात के बज रहे थे तीन, साढ़े तीन बज रहे थे और कोई भी नहीं था। मेरा ब्लैंकेट खुद उठाया, मैंने अपनी मम्मा को उठाया कि मुझे ना ऐसे ऐसे हुआ है। तो मैंने अपनी मम्मी को बताई ये चीज़ और मेरी मम्मी ने फिर मुझे उल्टा ये बताया कि मेरे साथ भी एक महीने से यही सब चीज़ें हो रही हैं।
और
अरे तेरी।
एक डेढ़ महीने से मेरी मम्मी के साथ भी सेम चीज़ें हो रही थी। मुझे लगता था मेरी मम्मा कर रही हैं, उनको लगता था मैं कर रही हूँ, शायद सोते हुए पैर में कुछ हो जाता हो। और प्रॉपर फील होता था कि कोई जैसे इंसान करता है ना कि कुछ टिकलिंग हो रही है या बाल खींच दिए कभी या कुछ कर दिया, तो मुझे ऐसा लगता था, मम्मा को भी यही लगता था सेम चीज़ कि शायद ये कर रही होगी। दोनों के साथ ये सब चीज़ें होती रही। हमने बहुत मतलब पंडित को दिखाया तो
उस दिन तू मतलब ले आई किसी को जब तू गई थी शूट पे अपने साथ।
हाँ, तो मैं जब गई ना तो मैं पोजेस हो गई किसी से, तो वो मेरे घर ही आ गई, जो भी मतलब नेगेटिव एनर्जी थी कुछ भी, मतलब लोग बिलीव नहीं करते भूत वूत में तो आजकल स्पिरिट्स में, बट जो भी नेगेटिव, क्योंकि खाली था बिल्कुल, सुनसान एरिया था, गाड़ियाँ नहीं चल रही थी इतनी ज़्यादा, कुछ नहीं था, तो जो भी चीज़ जैसे हाईवे पे डेथ्स होती हैं बहुत सारी, उस टाइम पे तो और ज़्यादा हो रही थी।
इस दौरान तूने अपने उस दोस्त से शेयर किया था जिसके साथ तू आई थी कि भाई तेरे को कुछ ऐसा कुछ फील हो रहा है?
मैंने उससे शेयर किया, उस टाइम पे भी मैंने शेयर किया उसके साथ में कि ये हो क्या रहा है, मतलब मैं तो लड़की हूँ, उसको लगा कि ये डर ना जाए, उसको समझ में आ रहा था कि कुछ तो गड़बड़ है, बट उसने मुझे, मैं डर ना जाऊँ और बाद में मुझे नींद ना आए, वैसे मुझे आ भी नहीं रही थी काफ़ी टाइम तक नींद, मैं बहुत लेट सोती थी और जब मैं सोती थी तो मेरे साथ यही सब होता था। तो उसने मुझे बताया नहीं, बट मैंने उससे बाद में डिस्कस किया कि मेरे साथ में ये हो रहा था, तो उसने मुझे बताया कि उसके साथ भी सेम चीज़ें हो रही हैं, मतलब उसके साथ भी सेम चीज़ें, यही सब मेरे पूरे घर में यही सब चीज़ें हो रही थी।
और तेरे।
बहुत नेगेटिव चीज़ें भी हो रही थी, मतलब जैसे मैं बीमार हो जाती थी, मेरी मम्मी बीमार हो जाती थी, कुछ चीज़ ख़राब हो गई घर में या कुछ भी, मतलब सारी नेगेटिव चीज़ें हो रही थी उसके बाद में। तो मैंने, मम्मी ने मुझे दिखाया किसी
उसके साथ कुछ अलग भी हुआ था कुछ जो तेरे साथ ना हो एक्सट्रीम कुछ अलग?
उसके साथ भी सेम चीज़ें हो रही, एक्सट्रीम कुछ नहीं हुआ था, उसको भी रात में कुछ दिखता था, कभी कुछ दिखता था। जैसे एक दिन मेरे साथ क्या हुआ था, मैं अपनी फ्रेंड के साथ में थी, लेट नाइट शूट था, तो मैं उसके घर रुक गई थी। तो मेरा एक फ्रेंड है, मुझे वो बैठा हुआ दिखा, ठीक है, मुझे वो दिख रहा है बैठ के, मुझे देख रहा है और कुछ बोल रहा है, पता नहीं ऐसी लैंग्वेज बोल रहा है कि जो समझ में भी नहीं आ रही है। तो मैंने उससे पूछा कि तू यहाँ क्या कर रहा है इतनी रात में बैठ के। मैंने टाइम देखा और फिर मैंने थोड़ी देर बाद जब फ़ोन देखकर उसको देखा तो वो वहाँ पे था नहीं, वो दूसरे रूम में सोया हुआ था। मैं वहाँ से गई दूसरे रूम में और मैंने, वो बहुत गहरी नींद में सोया हुआ है, मैंने उसको उठाया, मैंने उससे पूछा कि क्या तू वहाँ पे बैठ के कुछ बोल रहा था? उसने मुझे बोला कि नहीं, मैं तो बहुत देर से सो रहा हूँ, क्या बात कर रही है। तो मेरे साथ ऐसे ऐसी चीज़ें हो रही थी, बहुत बहुत ज़्यादा चीज़ें। हम्म तो कुछ दिखना, नेगेटिव चीज़ें। अब मेरे साथ जो भी लोग होते थे ना, उनको भी सेम चीज़ें होती थी। जैसे एक बार क्या, जो लड़का मुझे दिखा था ना, उसके साथ क्या हुआ, वो उनका फ्लैट हमारे पास में ही था, मेरे घर के पास में। तो उसके साथ क्या हुआ, वो सोया रात को और हमारे पास भागते हुए आया रात को, तीन चार बजे कॉल करी उसने। हमने गेट खोला, पूछा क्या हुआ, उसने बोला मैं मैं सोकर उठा, मुझे किसी ने उठाया और सारे मेरे कर्टन्स जो थे वो नीचे गिरे हुए थे।
अरे तेरी।
ये सब हो रहा था मतलब।
ये साला सोता हुए को क्यों उठा रहा है ये भूत? जिसे देखो सो सो के उठा रहा है।
क्या चादर निकाल रहा है पर्दे निकाल रहा है?
कोई बच्चे का भूत होगा ये मुझे जो लगता
ये कुछ कहना चाह रहा है।
शायद कुछ कहना चाह रहा हो या किसी को कुछ मैसेज देना चाह रहा हो। और क्या होता था, जैसे गेट होते हैं ना, मिडिल में एक गेट होता है, बाहर मेन गेट लॉक कर लेते थे हम, मिडिल में एक गेट होता था, उसको डोर बंद करके हम आराम से अंदर रहते थे। वो क्या होता था, नॉक होता था वो, अग-, वो नॉक होता था, हम लोग सुनते हैं, मतलब सुनाई दे रहा है हमें कि नॉक हो रहा है, सब हम अंदर बैठे हैं और बाहर वाला डोर बंद है, देख के आए कोई भी नहीं है। एक दो बार तो क्या हुआ, उसके अंदर ऐसे जैसे कोई लात नहीं मारता, लात मार के डोर खोलता है, हिट करके खोलता है या जोर जोर से बजा रहा है कोई, ऐसे बहुत आवाज़ें आती थी, बहुत हम लोगों ने फील किया। फिर मैंने बहुत जब ज़्यादा ही एक्सट्रीम लेवल पे हो गया, ये सब होने लग गया, मुझे रोज़ रोज़ फील होने लग गया, तो मम्मी मुझे ना किसी पंडित जी के पास लेके गई। वैसे झाड़े वाड़े लगवाते हैं ना, ऐसे करवाती थी तो मुझे थोड़ा बेटर फील होता था, बट फिर होने लग जाता। तो उन्होंने बताया मुझे ऐसा कि मैंने उनको बोला कि इस दिन से मुझे ऐसे हो रहा है और मेरे फ्रेंड के साथ में भी हो रहा है, मेरे साथ में भी हो रहा है, मेरी मम्मा के साथ में भी हो रहा है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ना, अ, सारी चीज़ें पूजा वूजा करी उन्होंने, फिर वो भभूत वगैरह देते हैं ना, वो दी थी। फिर उसके बाद में, अ, उन्होंने क्या किया, अ, बताया मुझे कि आप ऐसे रात में गए थे, सुनसान था और आप मैं जैसे शमशान घाट के आगे से निकली थी, और उन्होंने बताया जैसे डेथ्स वगैरह होती है ना हाईवे पे, तो उस, उससे किसी चीज़ से मैं नेगेटिव एनर्जी से पोजेस हो गई थी। तो वो मेरे साथ मेरे घर आ गई, क्योंकि मैंने परफ्यूम लगाया हुआ था, मैंने मेकअप किया हुआ था, तो उसके मैंने बहुत सारी चीज़ें करवाई थी।
परफ्यूम का तो सुना है मेकअप का मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि मेकअप से भी अट्रैक्ट होते हैं।
मेकअप में भी ना फ्रेगनेंस होती है, जैसे लिप ग्लॉसेस या लिपस्टिक में, तो ये सब चीज़ें होती है ना फ्रेगनेंस।
ऑल राइट
बाल खुले थे मेरे, बोलते हैं ना बाल खोल के लड़कियों को नहीं जाना चाहिए, तो मेरे बाल खुले हुए थे, उससे ये सब चीज़ों से वो मुझे पोजेस कर गया। मेरे साथ एक्सट्रीम तो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि मैंने आगे वो बढ़ने नहीं दिया। मैंने बहुत सारी पूजा वगैरह कराई हमारे घर में भी हम लोगों ने, तो मेरी मम्मी के साथ भी कुछ दिनों में वो चीज़ कम होनी स्टार्ट हो गई, बंद हो गया। फिर बाद में होना मेरे साथ भी बंद हो गया।
अरे बाप रे।
भाई साहब ये तो अलग ही है यार। यार ये बहुत अलग है।
मतलब ऐसा होता है ना कि सुना होता है कि दिखते हैं,
पंडित जी के पास गए तो उन्होंने वो सब नहीं करा कि जैसे करते हैं ना कि निकाल देते हैं कि कौन है बता तो <laughs> तो तू तू आवाज़ बदल के बोल रही है कि मैं वो हूँ।
नहीं नहीं निकाला निकाला तो नहीं था, मतलब कुछ टाइम में ना वो खुद चला गया या जैसे भी बोल सकते हो, मेरे साथ ये सब चीज़ें होनी बंद हो गई।
तो तुझे तूने कोई धागा वागा रेगुलरली बांधा?
धागे वगैरह बहुत बहुत बांधे हैं मैंने, उन्होंने कभी धागे बांधते थे, कभी झाड़ा लगाते थे।
वो पंडित जी कहाँ के थे?
पंडित जी मेरे घर के पास ही थे, क्योंकि मैं ना बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी उस चीज़ से, क्योंकि मुझे नींद नहीं आती थी रात को।
सो ही नहीं पाती थी, मेरी मम्मी भी नहीं सो पाती थी।
और उन्होंने ये नहीं बताया कि जैसे जो भी एंटिटी थी वो थी क्या, बच्चा था कोई या औरत थी?
बच्चा नहीं था, उन्होंने तो मुझे मेल बताया था, कोई मेल है जो पोजेस हो गया है मतलब मुझसे,
अच्छा।
अटैच हो गया।
हाँ मतलब ये बताया था उन्होंने मुझे, तो इसलिए वो मुझे परेशान करता है बेसिकली, मेरी मम्मी को भी करता था वो। वो हो सकता है अगर मैं नहीं कुछ करती तो वो ज़्यादा कुछ करने लग जाता, क्योंकि जिन्स वगैरह बहुत सुनते हैं ना, लड़कियों के पीछे जिन बहुत ज़्यादा होते हैं आजकल, तो सुना होगा आप लोगों ने,
हम्म हम्म।
जिन तो भाई लड़कियों को ही पकड़ता है वो।
जिन लड़कियों को ही पोजेस करते हैं। तो मुझे ये नहीं पता बेसिकली कि जिन था या क्या था, बट उन्होंने मेल बताया था मुझे।
जिन तो बेसिकली फिजिकल फायदा उठाने के लिए भी पकड़ता है लड़कियों को कि भाई अपने आप ही पता नहीं क्या क्या होता रहता है।
हाँ हाँ बहुत ज़्यादा मेरे साथ, मतलब मैंने फील किया है, मुझे टच तो करा है, मतलब टच करता है, जैसे मैंने बताया बाल खींचे हैं या अ, मुझे अ, ऐसे हिला
अच्छा।
सोते उठाया है।
दिया, सोच उठाने की कोशिश करी है, या पैर में कुछ करा है, हाथ में कुछ करा है, तो ये सारी चीज़ें तो मैंने फिजिकल टच तो मैंने फील किया है, बट इससे ज़्यादा होने से पहले ही क्योंकि हमने उसका सोल्यूशन ढूंढ लिया, तो उससे ज़्यादा हुआ नहीं वो।
और कितनी बार जाना पड़ा था उन पंडित जी के पास?
पंडित जी के पास तो मतलब जा जाके हम लोग थक गए थे, मतलब इतनी बार जाना पड़ा था। मैं पहली बार तो मैं गई, मुझे खुद डर लग रहा था वहाँ पे, किसी को किसी चीज़ ने पोजेस कर रखा था, कोई वहाँ पे कुछ हरकतें कर रहा है, भूत उनके ऊपर, मतलब जो
अच्छा।
क्या क्या हो रहा था कुछ बताइयो।
एक्सट्रीम ले, मतलब जैसे भूत किसी के ऊपर पोजेस हो जाते हैं, जैसे मूवीज में देखते हैं ना कुछ उल्टी सीधी, हाँ ऐसी कुछ हरकतें कर रहे
तो वो हिल रहे हिल रहे थे क्या?
सही में?
हैं। हाँ मैंने ये सारी चीज़ें देखी। फिर पहले तो मुझे खुद ही डर लग रहा था कि मैं मैं लड़की हूँ, मेरे साथ ये सब ना होने लग जाए।
और वैसे भी हो रहा था जैसे मूवी में दिखाते कि आवाज भी चेंज हो जाती है, औरत है लेकिन आवाज चेंज हो गई।
ये मैंने बताया तो मेरा फ्रेंड था, उसके साथ में ये सब चीज़ें हुई ना, वो मेरे साथ रहता था तो उसके साथ ये सब, वो आवाज़ें बदल बदल के बात करता था, और जब मुझे दिखा तब भी कुछ ऐसी लैंग्वेज में बोल रहा था जो मुझे समझ में ही नहीं आ रही थी मैं क्या बोल रहा है। मैंने उसको मतलब जैसे नहीं नहीं, आवाज़ कुछ और लैंग्वेज, मतलब लैंग्वेज ही नहीं पता कि किस भाषा में बोल रहा है, अजीब से तरीके से बोलते हैं ना जो समझ में नहीं आती, ऐसे ऐसे बोलना।
आवाज कैसी बदल जाती थी, लड़की की भी हो जाती थी?
और उससे पूछते थे तो कुछ अजीब तरीके से जवाब देता था, ऐसे हुआ था। तो पंडित जी के पास गए, फिर उन्होंने सोल्यूशन पहले किया, पूजा वगैरह करी।
तुम्हारे घर पे आके करी या वहां पर ही?
पहले तो उन्होंने मुझे सोल्यूशन बताया कि ये ये करो, गंगा जल छिड़क लो, जैसे आते हो बाहर निकलते हो तो गंगा जल छिड़क लो अपने ऊपर, कलावे वगैरह बांधे थे, तो ये सारी चीज़ें बताई थी मुझे, गंगा जल पी लो। फिर बाद में जब नहीं हो रहा था, ठीक नहीं हो रहा था ये सब करने से, गंगा जल से धागे वागे बांधने से, तो उसके बाद में उन्होंने पूजा करी थी, बाहर भी कराई थी। एक और चीज़ उन्होंने मुझे बताई थी पाठ वगैरह करना है, बट वो बहुत लंबा था तो मैं वर्किंग भी हूँ तो मैं वो कर नहीं पाई थी।
तो उसके बाद तो बंद ही हो गया था, खैर इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। बट पूजा तो उन्होंने मेरे घर पे आके करी थी। हम्म।
और वो जो इतनी बार सीटिंग्स होती थी, जो जितनी बार तू जाती थी, तो वो कितना टाइम लगता था उनके वहाँ पे?
वो मतलब वो पूछते थे मुझसे सारी चीज़ें, मैं ब- बताती थी उनको वो सारी चीज़ें देख। अब मुझे पता नहीं ना, उनकी तो अपनी सिद्धियाँ होती है, वो अपने आप देखते हैं सारी चीज़ें।
कुछ ऐसा भी होता था कि वो खुद बता देते थे।
वो खुद ही बता देते थे आधी चीज़ें, वो खुद बता देते थे मुझे कि ये सारी चीज़ें हैं।
जैसे कि क्या क्या शॉकिंग लगा तुझे उनसे बात करके?
मतलब मुझे अ, यही सारी चीज़ें कि उन्होंने खुद ही बता दिया मेल है और हाईवे पे जैसे डेथ्स होती हैं तो शायद उसकी डेथ हुई है, तो वो लड़की से।
तो हाईवे का तो तूने ही बताया था ना उन्हें, या उन्होंने ही बता दिया?
नहीं नहीं, उन्होंने मुझे पहले ही बता दिया था, मैंने उनको सिर्फ डेट बताई थी और ये बताया था कि मेरे साथ ये ये चीज़ हुई थी।
और उन्होंने बता दिया कि आप हाईवे से आए हो, वहां पर हो गया।
हाँ, उन्होंने मुझे खुद ही बता दिया कि किसी हाईवे से या ऐसी कुछ जगह से तुम गए हो तो वहां से तुम्हें किसी मेल ने पोजेस किया है, मतलब अट्रैक्ट हो गया है वो तुमसे। तो जैसे बोलते हैं ना जिन भी ऐसे ही आ जाते हैं लड़कियों के ऊपर, तो मेल्स लड़कियों से जैसे अट्रैक्ट हो जाते हैं, ऐसे कोई पोजेस कर लिया था मुझे किसी ने।
भाई साहब ये तो अलग ही चीज है यार। भाई यार मैं तो ये सोच रहा हूँ रात में साले हमारी कोई चद्दर हिलाए तो भाई कैसा लगेगा यार।
तू क्या करेगा अगर तेरे साथ होएगा तो?
भाई मैं तो
मेरे साथ तो हुआ है।
तेरे साथ हुआ है?
चद्दर को और
हाँ तो तूने तो बताया भी था।
हाँ। नहीं वो अलग चीज़ है, ये अलग हुआ है।
बताइयो बताइयो।
मतलब जैसे normally I travel a lot, तो हम लोग अभी रिसेंटली ना चंडीगढ़ गए थे एक शूट के पर्पस से। तो लड़कियां बैठी थी ऐसे, पहले मस्ती मजाक चल रही थी, खूब नाचा वाचा, ठीक है। तो ना डांस कर रहे थे उस टाइम पे ना नॉक हुआ गेट। इसने अभी जो नॉकिंग वाली बात बोली थी उस टाइम मैं स्माइल भी इसलिए कर रही थी क्योंकि मुझे एकदम से वो चीज़ रिकॉल हो गई। तो वो गेट ना बड़ी ज़ोर से नॉक हुआ, हमने गेट खोल के देखा, गेट के बाहर तो कोई भी नहीं था। फिर हम वापस से कौन अपना फन छोड़ के कौन देखेगा भाई बाहर कौन है, हम वापस चालू हो गए, वापस से डांस वांस करने लग गए। फिर उसके बाद दोबारा नॉक हुआ, दोबारा देखा। तो अब एक ना वो होता है लड़कियों में, अगर चार लड़कियां कहीं बैठी हैं और गॉसिप ना हो, that is impossible. तो अब क्या हुआ, वो नॉकिंग से ना एक अजीब सा ही वो बोलते हैं हॉरर माहौल बन गया। फिर बातें चालू हो गई, तो हम ऐसी अपनी छोटी मोटी छोटी मोटी हॉरर बातें कर रहे थे। सडनली गेट बहुत तेज तेज नॉक होने लगे। अब हमें लगा शायद कोई और लड़की, क्योंकि हम लोग अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव गर्ल्स गए थे, तो हमें लग रहा था कि शायद कोई और लड़की मज़े ले रही होगी, ऐसी बजा रही होगी कि भाई के अंदर आ जाऊँ या कुछ ये वो।
करके दे। हाँ।
फिर हमने दोबारा देखा, कोई नहीं था। हम तीन बार रूम चेक कर चुके हैं खोल के, रूम के बाहर कोई नहीं था, रूम काफ़ी ज़ोर से नॉक हो रहा था। हमने बोला बहुत देर हो गई, चलो let's sleep, ताकि हम लोगों को इतना नेगेटिव वो फील ना हो। अभी तक रूम में पाँच छः लड़कियाँ थी हम, फिर वो लोग बाकी अपने रूम में चले गए, हम दो लोग थे, मैं थी और दीदी थी, हम लोग सो गए अपने रूम में। फिर सडनली फोर्थ टाइम दोबारा से नॉकिंग हुई।
अब अब क्या होता है, जब दो लोग होते हैं तो डर और ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। Then I called नीचे रिसेप्शन पे, उन लोगों ने फ़ोन उठाया, मैंने बोला एक बार आप रूम के बाहर देखो कौन है, हमारा रूम बहुत देर से कॉन्टीन्यूसली नॉक हो रहा है, ठीक है। तो उन्होंने देखा कैमरा में, उन्होंने बोला आपके रूम के बाहर तो कोई नहीं है, और कैमरा में लिटरली गेट हिलता हुआ दिख रहा है कि रूम नॉक हो रहा है बट रूम के बाहर कोई नहीं है, और हमारा रूम कॉन्टीन्यूसली नॉक हो रहा था, वो फ़ोन पे बोल रहे कोई नहीं है नीचे।
अच्छा।
अरे।
और
मतलब हम लोग बोलते हैं ना वो पिन ड्रॉप साइलेंस वाली सिचुएशन, बट डग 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 चल रही है, वो हो रहा है कॉन्टीन्यूसली, ठीक है। अब यार ऑब्वियसली हर किसी के हाथ पैर ठंडे हो जाएंगे सिचुएशन में। हमने उन लोगों को बोला वो ऊपर आओ, हमारा रूम अब भी चेंज करो because हम इस रूम में नहीं रह सकते। अब उन्हें भी समझ में आ रहा है कि क्या चल रहा है, ठीक है। तो वो लोग ऊपर आए, उन्होंने बोला ठीक है हम रूम वूम चेंज करा देते हैं, कोई बात नहीं। हमारा रूम चेंज हो गया, हम सो गए आराम से। सुबह उठे, सुबह यही डिस्कशन चल रही थी ब्रेकफास्ट टेबल पर, तो हम बता रहे थे हमारे साथ तो रात को ऐसा हुआ। तो लड़कियों ने बताया एक दोनों की कि पहले ऐसा होता था, अपने आप ही सोते सोते टीवी चालू हो जाता था, लाइटें चालू हो जाती थी।
उसी जगह?
हाँ, उस सेम होटल में, ठीक है।
अच्छा।
तो उसके बाद क्या हुआ कि मतलब ये टीवी चलना लाइट चलना तो कोई किसी ने इतना बड़ा नहीं समझा, बट ये नॉकिंग मतलब हमने भी स्टार्टिंग में सोचा था कोई ऐसी मज़े ले रहा होगा, बट जब ये बहुत ज़्यादा हुआ तो डर लगने लगा। फिर ना सडनली हमने बोला कि आप ना एक बार मतलब ऐसी बात कर रहे थे, हमने वो रिसेप्शन पे बोला आप एक बार होटल चेक करवाओ, एक बार होटल चेक कराओ। तो वो हमारे रूम में जिसमें हम रात में ये नॉकिंग हो रही थी उसकी क्लीनिंग हो रही थी, तो उन्होंने सडनली चेक करा तो जो बराबर वाला रूम था उसके अंदर एक लेडी थी जो कि प्रॉपर ब्लैक मैजिक कर रही थी, ठीक है।
अच्छा।
और मतलब ब्लैक मैजिक भी ऐसा कि वहाँ पे जेन्युइनली सिंदूर विंदूर था, नींबू थे, कीले थी, मोमबत्तियाँ थी, सब कुछ मतलब इतना बिखरा हुआ, इतना मेस रूम। वो हमने जब देखा ना, मतलब एक होता है ना वो वाले गूज बम्प्स की आप एक्चुअल में हॉरर मूवी देख रहे हो, और वो मूवी में देखने में इतने डरावने नहीं लगते जितना वो आप जब लाइव देखते हो तब लगते हैं डरावने।
और वो औरत कैसी थी दिखने में?
वो बहुत नॉर्मल थी, बहुत बेसिक लेडी थी, मतलब ऐसा कुछ नहीं कि बहुत सुंदर है या बहुत बेकार है, बहुत बूढ़ी है, ऐसा नहीं, बहुत बेसिक लेडी थी, ठीक है। और उस लेडी के ना मतलब हाथों में सुइयाँ वुइयाँ हैं, डॉल है, चीज़ें। और ये चीज़ें ना आप जब सुनते हो तो बहुत कैजुअल लगती हैं, बट आप जब सामने देखते हो ना तब आपको फील होती है, वो बहुत गंदी फीलिंग होती है जब आपको वो सब चीज़ें सामने देखते हो। हमें गूज़बम्प्स आ गए। एंड जब उससे बात बात हुई तो उन आंटी ने हमें बताया कि वो ट्वेंटी फाइव डेज से उस होटल
तुमने आंटी से बात क्यों करी भाई?
<laughs> मतलब it's like obviously यार वो वहाँ पे क्या कर क्या रही हैं,
हाँ।
तो स्टाफ था वहाँ पे होटल का या फिर सिर्फ़ तुम लोग ही थे?
नहीं, स्टाफ था प्रॉपर, वो जो क्लीनिंग स्टाफ था वो था, और एक बंदा जो नीचे से ऊपर आया था हमारे साथ की लेके वो था। तीन बंदे थे हमारे साथ।
तो तुम लोग बात कर रहे थे।
हाँ, मतलब आपस में तो ऐसे नॉर्मली बात करते हो, ये क्या कर रही हैं, ये क्या हो रहा है, सारे बच्चे बच्चे यंग लोग थे, ऐसा कोई नहीं था। तो एकदम से ऐसा लगता है कि यार ये हो क्या रहा है, तो आप कर क्या रही हो, ये क्या कर रहे हो, एकदम से वो सवाल हर किसी के जहन में आता है। I guess it's a very common चीज़।
क्या बोला उसने फिर?
तो उन्होंने वो कुछ बोले नहीं उस टाइम पर, जब उन्हें हम रिसेप्शन पर लिख रहे हैं, मतलब नॉट हम, जो वो थे होटल स्टाफ, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में बेस्ट होता है आप दूर रहो,
हम्म।
हाँ सही बात।
क्योंकि पता नहीं, क्योंकि ब्लैक मैजिक सबने सुना होगा कि बालों से भी हो जाता है, एक ब्लड से भी हो जाता है, फिर आपकी कोई पुरानी चीज़ से भी हो जाता है।
फोटो वोटो से भी हो जाता है।
कपड़ों से भी हो जाता है, कपड़ों का कुछ उसने निकाल लिया उससे भी हो जाता है।
वही एग्जैक्टली। तो we prefer कि हम उनसे दूर रहें। तो वो जब नीचे वो स्टाफ वगैरह बात कर रहा था ना, तब उन्होंने बताया कि ट्वेंटी फाइव डेज से वो यहाँ पर है। और सबसे बड़ी बात ये है कि कैमरा में कोई रिकॉर्डिंग नहीं है उनके आने की, कैमरा में कोई कुछ नहीं है, उनके रिकॉर्ड्स में कोई भी वो इन वो नहीं, एंट्री नहीं है कि वो वहाँ आई हैं, किसी को पता ही नहीं कि वो पच्चीस दिन से होटल में है।
एंट्री।
अरे और होटल वालों को भी नहीं पता कमरे में कोई रह रहा है।
Exactly exactly. और सबसे बड़ी बात,
तो होटल वाले तो ऐसे चेक करते हैं कि भाई लॉन्ड्री करा लो, ये करा लो, वो करा लो, सफाई करा लो, पता ही नहीं लोगों को।
बट जब किसी रूम में चेक इन ही नहीं हुआ तो वो उस रूम को चेक क्यों करेंगे,
अरे भाई यार ये भी सही है।
लॉजिक ना। और I don't know, maybe शायद वो उनके मैजिक का इफेक्ट होगा कि उस रूम की तरफ किसी का ध्यान ही नहीं गया, क्योंकि 25 डेज एक होटल में रूम ऑक्यूपाइड रहना it's a very big deal, ठीक है, जिसके बारे में होटल वाले ही होटल वाले ही अवेयर नहीं है। तो मतलब ये बहुत छोटा सा इंसिडेंट है, बट जब आप उधर होते हो और ये चीज़ें लाइव देखते हो तो ये छोटी सी चीज़ भी आपकी लाइफ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है।
सही बात है यार।
सही में यार भाई किसी होटल में गए और नॉक नॉक हो रही है तो तो यार फटी जाएगी इंसान
बगल वाले कमरे में और वो।
अंदर से अंदर से गाली दो, भाग जा।
की। गंदी गंदी गाली दो,
जहाँ से आई है वहीं जा, जिसकी है उस पे जा।
जिसके हाँ मेरी मम्मी बता रही थी मुझे कि जैसे कभी चौराहे पे पैर पड़ जाए या गलती से कुछ हो भी जाए ना, तुरंत बोलो जिसकी है उस पे जा, उनसे उसे एक्सेप्ट मत करो। हाँ जिसकी है उस पे जा, जिसकी है उस पे जा।
हाँ,
मतलब उससे डर के भागो मत की। अगर
इसीलिए लड़कों के साथ चीज़ें कम होती है, because वो बोल्डली इन चीज़ों को हैंडल कर लेते हैं। लड़कियां तो ओ मतलब ठीक है मेरे साथ भी I know हो जाता है, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। बट
यार फर्स्ट रिएक्शन तो वो होता है कि डर लगता है, फर्स्ट रिएक्शन तो ऐसा होता है, पर फिर तुम उसके बाद क्या बोल रहे हो, क्या कर रहे हो, वो उस पर ज्यादा डिपेंड करता है मेरे ख्याल से।
हाँ फर्स्ट रिएक्शन तो डर लगता है यार, वहम आता है।
लड़कियां ओवर थिंकर होती हैं, तो वो इस चीज़ के बारे में और सोचती हैं, जिसकी वजह से ये चीज़ें और ज़्यादा इफेक्टिव हो जाती हैं।
हाँ
और वो मतलब क्या बोलते हैं, अगर कमज़ोर, सबने सुना है कमज़ोर को ताकतवर दबाता ही दबाता है, तो वो उस टाइम पे अपने आप को और पावरफुल फील करती है एनर्जी, और वो आपको हावी हो जाती है आपके ऊपर।
हावी हो जाती है।
भाई यार लेकिन अलग ही सीन है भाई।
तो मतलब वो नॉक वही कर रही होगी और कैमरे में वो दिख नहीं रही होगी because वो
नहीं ये नहीं पता नॉक किसने किया ये नहीं पता।
सोच वो वहां पे बैठ के गुड्डे पे कुछ दबा रही है ठक ठक, और यहाँ नॉक हो रहा।
कोई नेगेटिव एनर्जी किसी ने प- अ, कोई भेजा होता है ना, वो करता है ये काम।
सही बात है।
और उसने जो डॉल थी वो एक ही थी अलग अलग डॉल थी?
नहीं उनके हाथ
दो डॉल थी, एक वो डॉल थी, एक Piyush Gurjar की डॉल थी यहाँ।
बट वो होटल में जाके क्यों कर रही थी ब्लैक मैजिक?
हाँ यार ये तो अलग ही सीन
घर पे पिटती होगी ना। <laughs> यार लेकिन वो ऐसे पहुंच कैसे गई यार होटल में 25 दिन से? होटल वालों को ही नहीं पता कोई रह रहा है। कुछ खाएगा इंसान, कुछ पिएगा, कमरे के बाहर आएगा, कुछ तो करेगा।
भाई या तो वो लेके आई हो खाना भी पैक, जब वो घुसी हो अंदर।
भाई 25 दिन का यार, और 25 दिन का खाना लाएगी तो दिखेगा तो सही।
सही में।
भाई वैसे पता है क्या ऐसा कहते हैं ब्लैक मैजिक में ना चीजें कहीं से कहीं गायब भी हो जाती हैं, ऐसा भी हो सकता है बर्गर वर्गर मैकडी से गायब हो गया।
यार तब
प्रकट प्रकट हो जाती है चीजें।
भाई सुइयां वुइयां प्रकट हो जाती हैं
आप एक बात बताओ, ब्लैक मैजिक में उन्हें डॉल में कुछ किया हो तो कहीं और किसी और के
और बंदे
किसी और को कर रही होगी।
साथ रहे ना।
हाँ,
तो कितना तगड़ा वाईफाई है ये, वाईफाई
सही में यार।
ये कुदरती
कनेक्शन।
और क्या उम्र थी उसकी लगभग लगभग?
वाईफाई है।
उनकी एज हो गई अराउंड यही थर्टी सिक्स से फोर्टी के आसपास। She was not too much.
तू क्या करे उसकी उम्र का? आंटी की उम्र का तू क्या करे है?
भाभी लवर
मैंने पूछा इसीलिए ये।
भाई यार ये
भाभी आशिक लगते हो भाई।
ओ भाई।
लेकिन यार चल ठीक है, नॉक नॉक हो रहा है, लेकिन ये चद्दर हिलाने का तो भाई अलग ही हिसाब है।
मतलब मुझे तो काफी डर लगता था जब मेरे साथ होता था।
तेरे साथ कोई चद्दर हिलाए, तू लेटा हुआ है, क्या करेगा भाई?
भागूंगा कमरा छोड़ के, भागा जाएगा वहां से तो भाई।
मुझे भी ऐसे
नहीं भागा जाता, पता है
है
मैं क्या करती, नहीं लिटरली मैं अंदर घुस के और फील करती रहती थी, बाहर में
क्या मन करता है ये बाहर भी ना निकालो।
भाई मैं तो पूरी जैसे होटल के बेड में नहीं फंसी होती चादर की साली लिकाड़ो तो निकले ही ना, ऐसे फंसा लूंगा उसको
भी होता रहता था। ऐसे ही सोती थी मैं।
ऐसे होता है चद्दर में पैर होता है और आप ऐसे मुड़ रहे होते हो, आपको लगता है कोई चद्दर खींच रहा है, कोई
कि फंसा लो।
किसी को ऐसा लगता है कि आपका ब्लैंकेट आपका भूत प्रोटेक्टर है, ऐसे है मेरे साथ
खींच रहा है।
<laughs>
है ऐसा। मैं मुझे लगता है ब्लैंकेट में हूँ तो भूत नहीं आ सकता,
भूत प्रोडक्ट।
पर तेरा तो ब्लैंकेट ही हटा।
पर मेरा ब्लैंकेट ही हटा दिया वो भूत।
तो जब जब तू ऐसे हो जाती थी और वो होता तो तेरे को फील होता था बाहर कोई है?
मैं क्या करती थी, बाहर कोई है नहीं, मैं जैसे मेरा ब्लैंकेट हटाया ना, मैं ब्लैंकेट ओढ़ के और सोच रही थी कि उठाऊं इस टाइम किसी को नहीं उठाऊं। उस टाइम पे भी वो मेरे पैर पे कुछ सेंसेशन कर रहा था जो भी था वो,
सही बता दे
अरे
तो मैं
वो
तेरी,
लिटरली बता रही हूँ, मैंने जागते हुए फील की है ये सब चीजें।
रात तेरी।
यार ये तो बहुत डरावनी बात है।
मैंने एक्सपीरियंस किया है कि मैं जागते हुए फील करती थी वो सारी चीजें। तब मैंने उठाया अपनी मम्मी को कि भाई ये सब चीजें हो रही है।
तेरे साथ हो तो तू क्या करेगा?
भाई देख मैं देख मैं उठ के तो नहीं भागूंगा वहां पे।
क्या करेगा?
हिम्मत ही नहीं होती ना उस टाइम पे उठ के भागने।
या तो उसको बुला लियो कंबल में आजा, लौट जा मेरी गैली, एक और तकिया लगा दियो।
कंबल में उसे कंबल में लौटा के पाद मार दूंगा <laughs> और कंबल ऐसे जाम कर लूंगा ले।
अब मर यहाँ।
लेकिन वो दिख नहीं रहा, दिख नहीं रहा, दिख नहीं रहा भाई वो कौन
दिख नहीं रहा ना कुछ।
और सोच उसे पाद की खुशबू, पाद उसे खुशबू लग रहा है कि भाई फ्रेग्रेंस है।
है। वो एक्टिव हो गया, एक्टिव।
वो कह रहा हाँ मजा आ गया बहनचोद। उसकी ताकत और बढ़ गई भूत की। भूत को तो, भूत के लिए वैसे पाद तो साली खुशबू ही होगी।
तू क्या करेगा?
भाई मैं तो वही करूंगा, दबा लूंगा चद्दर को ज्यादा से ज्यादा कि कोई साला घुस के ही ना आ पाए। जैसे ठंड में होता है ना कि हवा ना आ जाए बिल्कुल भी अंदर को, ऐसे कर लूंगा भाई मैं तो। और सीधा हनुमान चालीसा फोन में चला दूंगा ऐसे रजाई के अंदर,
ये मैंने किया है, मैं हनुमान चालीसा गाती थी उस टाइम पे।
या बजरंग बली बजरंग बली बजरंग बली ऐसे बोलते रहो तो भाई फिर तो जाएगा ही जाएगा।
हाँ बजरंग बली के आगे नहीं टिक पाते, चुट मोटैया भूत है ना।
और क्या।
चलो दोस्तों ख़त्म करते हैं इस मज़ेदार Podcast को। अभी हमारे पास यशिका की भी कुछ हॉरर स्टोरीज है जो हम इस Podcast के बाद शूट करने वाले हैं, बट फिलहाल आप इन दोनों लोगों को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, इनका इंस्टा हैंडल स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो क्योंकि नाइट टॉक के सभी एपिसोड इस चैनल पे आएंगे, तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। और मिलेंगे हम आपसे, till then bye bye, take care. भूत वूत से बच के रहो, अपना हनुमान जी को याद करते रहो।
ओके जी,
जय बजरंग।
और भाई साथ साथ मैं बता दूं, हमारी merchandise भी ले सकते हो आप, जैसे भाई ने पहनी है, भूत से डर नहीं लगता इंसान से लगता है।
ओ वाओ
भागो भूत आया।
I am spiritual.
Nice,
तो भाई realhitstore dot com is the link, description में भी मौजूद है, जाके खरीदो।
नाइस नहीं बोला, लेनी है।
ले लेंगे, चार पांच ले लूंगी, अच्छी लग रही है।
बाबू को गिफ्ट कर देना।
तो चलो जी मिलते हैं नए Podcast में, बाय बाय।
Bye bye.